Welcome back to my channel women's health talk और यहाँ पर हम बात करते हैं वीमेन्स के हेल्थ से रिलेटेड टॉपिक्स पर। तो आज की वीडियो महिलाओं के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आज हम उनकी reproductive health के बारे में बात करने वाले हैं कि आप इसको कैसे बढ़ा सकती हैं, कैसे मेंटेन कर सकते हैं, क्योंकि आजकल सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम हो रही है वो है इनफर्टिलिटी की। और इनफर्टिलिटी बहुत तेज़ी से बढ़ रही है, इसके बहुत सारे कारण हैं। तो इसके लिए आपको अपनी फर्टिलिटी पर ध्यान देने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और इसके अलावा आपको है ना reproductive health के बारे में पता होना चाहिए कि आप इसको कैसे बना के रख सकती हैं, कैसे हेल्दी रह सकती हैं, ताकि आपको आने वाले टाइम में pregnancy में कंसीव करने में किसी तरह की कोई दिक्कत ना हो। और इन्हीं के कारणों से आज आपको पता चलेगा कि हमारे लाइफ में कौन कौन से कारण होते हैं जिनके कारण से हमारी reproductive health पर असर पड़ता है और हमें आगे जाकर इनकी दिक्कतें होती हैं। तो ये सभी पर आज हम बात करेंगे, तो वीडियो को जरूर पूरा देखिए। अगर आपके साथ में इस तरह की कंडीशन बन रहे हैं या आपके अड़ोस पड़ोस में या किसी पहचान वाले को इस तरह की आदतें हैं तो उनको ये वीडियो जरूर शेयर कीजिए ताकि महिलाओं को पता चले कि उनकी कौन सी गलतियां हो जाती हैं जिनके कारण से उनके reproductive health पर असर पड़ता है। ये कुछ तो आपकी लापरवाही की वजह से होती है, कुछ पैसों की वजह से होती है और कुछ जानकारी के अभाव की वजह से होती है। तो चलिए जानते हैं reproductive health को हेल्दी रखने के तरीकों के बारे में और किन कारणों से आपकी reproductive health पर असर पड़ता है। चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं reproductive सिस्टम की। तो रिप्रोडक्टिव सिस्टम वो सिस्टम होता है जिसमें कि आपका जो है आपका पीरियड आता है, आपका कंसीव होता है, आपका गर्भाशय आता है, ओवरी आती है, फैलोपियन ट्यूब आती है। जो एक प्रजनन अंग होता है महिलाओं का, उसे हम रिप्रोडक्टिव ऑर्गन कहते हैं। और इसमें अगर किसी भी पार्ट में कहीं भी कोई दिक्कत होती है तो इसका असर आपके शरीर में पड़ता है, चाहे आपके पीरियड गड़बड़ हो, चाहे आपको कंसीव ना हो रहा हो, या आपके पीरियड आना बंद हो गए हो, या सिस्ट बन गए हो, फाइब्रॉइड बन गए हो, या फिर ओवरी में किसी तरह का दिक्कत हो रही हो, एग ना बन रहे हो, तो ये सभी हमारे रिप्रोडक्टिव सिस्टम के अंदर आता है। रिप्रोडक्टिव सिस्टम का हेल्थी होना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इसीलिए अगर आप कंसीव करने की कोशिश कर रहे हैं या फैमिली प्लानिंग कर रहे हैं तो फिर इसको हेल्दी बनाए रखने की जिम्मेदारी आपकी होती है। और वैसे भी एक महिला का अगर रिप्रोडक्टिव ऑर्गन जो है हेल्दी होता है तो उसे और कई सारी परेशानियों से मुक्ति मिल जाती है, जैसे पीरियड में अनियमित होना या फिर वेजाइनल ड्राइनेस होना, मूड स्विंग होना, हार्मोन इम्बैलेंस होना, ये सभी चीजें हैं।
इसको मेंटेन करने के लिए कुछ हेल्थ टिप्स के बारे में आपको जानते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं आपका सुरक्षित यौन संबंध के बारे में। तो अगर आप सेक्सुअली एक्टिव हैं, आपका पार्टनर है और आप हाइजीन का ध्यान नहीं रखते हैं, असुरक्षित तरीके से यौन संबंध बनाते हैं, तो इससे कई सारी बीमारियां या संक्रामक रोग जो है, गंभीर संक्रामक रोग जो है, आपको STD disease हो सकती है। इसलिए यहाँ पर आपको बहुत ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है। अगर आप कॉन्डोम का इस्तेमाल करते हैं तो इस तरह की बहुत सारी बीमारियों से आप ग्रसित होने से बच सकते हैं। साथ ही दूसरे जो इन्फेक्शन होते हैं, सेक्सुअल डिसीज होती है, उनके इन्फेक्शन से आप बच सकते हैं। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज होती है। अगर आप न्यूली मैरिड हैं तो इस चीज का विशेष तौर पर ध्यान रखें। इसके अलावा जो होती है कि इसी से रिलेटेड एक और प्रॉब्लम हो जाती है, हनीमून सिस्टाइटिस, जिस पर कि मैंने पहले प्रीवियस में वीडियो बनाई थी। बहुत ज्यादा जल्दी या रफ सेक्स के कारण से बहुत ज्यादा दिक्कतें महिलाओं को हो जाती हैं, उनके ऑर्गन्स में छिलना, कटना, ब्लीडिंग होना, इन्फेक्शन होना, खुजली होना, ये सभी दिक्कतें होती हैं। तो आप चाहे तो उसको देख सकती हैं। दूसरी चीज होती है गर्भ निरोधक गोलियां। गर्भ निरोधक गोलियां या कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स जो होती हैं, इनको लेना आपको बंद कर देना है, क्योंकि ये बहुत ही हाई हार्मोन्स के डोज होते हैं जो कि आपकी बॉडी में जो नॉर्मली तरीके से आपके हार्मोन्स चल रहे हैं उनको डिस्टर्ब करते हैं। क्योंकि ये जब आप लगातार लेते हैं और ज्यादा समय तक लेते हैं तो ये आपकी पूरी बॉडी के हार्मोन्स को डिस्टर्ब कर देते हैं, जिससे कि आपको पीरियड इम्बैलेंस हो सकते हैं, हार्मोन्स इम्बैलेंस हो सकते हैं और कंसीव करने में भी दिक्कत हो सकती है। इनमें एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन जो हार्मोन है बहुत इंपॉर्टेंट होता है, जो कि आपकी डिस्टर्ब करता है। आपने अक्सर सुना ही होगा कि जो लोग महिलाएं कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स लेती हैं उनको pregnancy होने में दिक्कत आती है, उनको आगे जाके ये दिक्कत आती है। तो इस चीज को आपको अवॉइड ही करना है। आप दूसरे उपाय अपना सकती हैं इसे बचने के लिए। इसका कई सारे एग्जाम्पल मैंने भी देखे हैं और जो लोग लगातार लेते हैं तो इसके साइड इफेक्ट के तौर पे आपको सिर दर्द होता है, आपको जो है पीरियड कभी भी आ जाता है अगर आप पिल्स लेना भूल जाते हैं। तो इसके बचने का कोई चीज इंटेक से अच्छा है कि हम दूसरे प्रोसेस की तरफ जाएं और उनसे अपना काम चलाएं। इसके अलावा नेक्स्ट होता है आपका हाइजीन। हाइजीन में आपको क्लीन एंड ड्राई पैंटी हमेशा यूज करनी है, क्योंकि जो आप पैंटी पहनती हैं, अगर आप सिंथेटिक या फैशनेबल पहनती हैं तो उसके क्या होता है, पसीना आपकी बॉडी में रहता है जहाँ पर बैक्टीरिया पनपते हैं और या बैक्टीरिया की वजह से आपको कई तरह के खुजली इन्फेक्शन हो सकते हैं और ये आपकी हेल्थ पर असर डालते हैं और इसके कारण से आपको इन्फेक्शन बढ़ सकते हैं और ये आपको आगे जाके दिक्कत दे सकते हैं। तो इस चीज का आपको हमेशा ध्यान रखना है। आप कॉटन की साफ सुथरी और हवादार जो है पैंटी यूज करेंगे। नेक्स्ट चीज जो होती है जो आपको प्रभावित करती है, पैड का यूज करना। पैड महिलाएं यूज करती हैं, लेकिन इसको अगर आप लंबे समय तक यूज करती हैं तो ये आपको इन्फेक्शन दे सकता है, क्योंकि इसमें बहुत सारे केमिकल्स होते हैं, जेल होते हैं और साथ ही साथ में ये आपकी स्किन से टच रहता है और ब्लड जो होता है आपकी स्किन से टच रहता है, जिसके कारण पर यहाँ पर इन्फेक्शन होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। इसलिए 3 से 6 घंटे में आपको जो है पैड चेंज कर लेना चाहिए। अगर आप इसको चेंज नहीं करते हैं तो आपसे इससे इरिटेशन, खुजली, discharge, fungal infection, bacterial infection या फिर दूसरे तरह के इन्फेक्शन आपको होने लगते हैं या फिर आपको चुभन होने लगती है, यहाँ पर पिंपल्स भी बन सकते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको कभी अवॉइड नहीं करनी चाहिए, क्योंकि ये इन्फेक्शन अगर लंबे समय तक आपकी बॉडी में रहते हैं तो वो आपके गर्भाशय पर इसका असर पड़ता है और आपको आगे जाके दिक्कतें आती है। वेजाइनल प्रॉब्लम्स को इग्नोर करना। वेजाइनल प्रॉब्लम का मतलब कि आपकी योनि में होने वाली तरह तरह की समस्याएं, जैसे कि ड्राइनेस, खुजली या फिर वहां पर किसी तरह का डिस्चार्ज होना, रैशेस होना, फुंसियां होना, अगर इस तरह के इन्फेक्शन होते हैं तो और इनको आप ज्यादा दिनों तक इग्नोर करती रहती हैं तो ये आप संक्रमण जो है आपके शरीर के अंदरूनी हिस्से में जाते हैं, जिसके कारण से आगे चलकर आपको दिक्कतें होती हैं। इसके लिए आपको तुरंत डॉक्टर से मिलना चाहिए। अब हम उन चीजों पर बात करते हैं जिनसे आप अपने इन सभी और रिप्रोडक्टिव ऑर्गन जो है उसको हेल्दी रख सकते हैं और इसके लिए आपको क्या करना है। इसके लिए सबसे पहली इंपॉर्टेंट चीज होती है आपकी डाइट। डाइट में आपको जो सीजनल फल है, सब्जियां हैं, दालें हैं, ड्राई फ्रूट्स हैं, ये सभी लेना शुरू कर देना है, क्योंकि ये आपकी एग की क्वालिटी को बढ़िया बनाते हैं ना, और साथ ही साथ आपका जो यूट्रस है या आपका प्रजनन अंग जो है उसको ही मजबूती के लिए जरूरी है। अब कई सारी महिलाओं को यही दिक्कत होती है कि उनकी यूट्रस की लाइन बहुत ज्यादा पतली बन रही है या बहुत ज्यादा मोटी बन रही है या सही से बनती नहीं है, या फिर एग जो है सही से बनते नहीं है या सही से इस टाइम पे ओव्यूलेशन नहीं होता है। ये सभी दिक्कतें जो होती है वो इसीलिए होती हैं क्योंकि आपकी बॉडी के साथ साथ में आपके जो प्रजनन अंग है उनको भी पोषण की जरूरत होती है। तो अच्छा खाइए डाइट में और इनको मजबूत बनाइए तो आप काफी लंबे समय तक फर्टाइल रहें। आज होता है वर्कआउट। वर्कआउट आपकी लाइफ के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसकी आदत आपको डालना चाहिए, क्योंकि वर्कआउट करने से आपका ब्लड सर्कुलेशन जो है अच्छा होता है और यूट्रस की तरफ ब्लड का सर्कुलेशन होना बहुत ज़्यादा जरूरी होता है, ताकि उसमें ब्लड सर्कुलेट होने पर वो ज़्यादा अच्छे से काम करता है। और ये भी एक प्रॉब्लम होती है, जिन लोगों का ब्लड सर्कुलेशन यूट्रस की तरफ नहीं होता वो कंसीव नहीं कर पाते हैं या कंसीव कर लेते हैं तो आगे उनकी कंटिन्यू pregnancy नहीं चलती है। तो इसलिए जरूरी है कि गर्भाशय तक ब्लड पहुंचे और वो सही तरीके से काम करे। इसके अलावा होता है अल्कोहल या स्मोक करना। कभी कभार स्मोक या अल्कोहल करना आजकल कॉमन हो गया है, वो ठीक है, वो इतना ज्यादा इफेक्ट भी नहीं करता, लेकिन अगर आप रेगुलर तौर पर ये चीजें करते हैं तो ये आपकी प्रजनन क्षमता पर असर डालता है। और इस पर भी मैंने प्रीवियस में वीडियो बनाई थी कि कौन कौन सी चीजें हैं जो कि मेल और फीमेल दोनों के ऑर्गन्स को रिप्रोडक्टिव ऑर्गन पे इफेक्ट डालती है और इसी की गलतियों के कारण से आपको कंसीव नहीं होता है और उनको जल्द से जल्द छोड़ देना चाहिए। तो ये सोने पर ध्यान देना, क्योंकि आजकल की लाइफ स्टाइल में रात को 12-12, 1-1 बजे तक जागना और कम सोना, ये दोनों चीजें जो है आपके शरीर पर असर डालती है, हार्मोन्स इम्बैलेंस करती हैं और आपकी बायोलॉजिकल क्लॉक को डिस्टर्ब करती है, जिसके कारण से आगे चल के कंसीव होने में दिक्कत आती है। तो आपको 7 से 8 घंटे की नींद जो है जरूर लेना चाहिए। तो नींद अगर आप अच्छी लेते हैं तो ये नींद जो होती है आपकी बॉडी को ऑटोमेटिकली रिपेयर करने का काम करती है। इसलिए टाइम पर सोना और टाइम पर जगना और पूरी नींद लेना बहुत ज्यादा जरूरी है अगर आप अपने हार्मोन्स को बैलेंस रखना चाहते हैं। इसके अलावा होता है स्ट्रेस फ्री रहना। अगर आपको बहुत ज्यादा स्ट्रेस होता है तो इससे कार्टिसोल हार्मोन रिलीज होता है और भी आपके हार्मोन जो है डिस्टर्ब होते हैं। इसकी वजह से आपका दिमाग में चिड़चिड़ापन रहता है, शरीर जो है थका थका लगता है, बॉडी सही से रिएक्ट नहीं करती है, डाइजेस्टिव सिस्टम डिस्टर्ब होता है। ये सभी चीजें आपस में रिलेट करती हैं और आपकी पूरी बॉडी जो है इम्बैलेंस हो जाती है, कभी कोई दिक्कत कभी कोई दिक्कत होती है। इसलिए जरूरी होता है कि आप जो है आपने ऊपर सही से ध्यान दें और पूरी नींद लें इस और तनाव से दूर रहें। इसके लिए आप योगा कर सकते हैं, टहल सकते हैं, बच्चों के साथ खेल सकते हैं, जो आपके माइंड को पूरी तरीके से रिलैक्स करता है। तो ये सभी चीजें आप जरूर करें और ये सभी करने से आपकी बॉडी जो है रिलैक्स रहती है, साथ ही साथ आपका रिप्रोडक्टिव सिस्टम जो है मजबूत रहता है और आपको आगे चलकर कोई दिक्कत नहीं होती है। तो I hope आपको जानकारी पसंद आई होगी। जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इससे जुड़ा कोई क्वेश्चन है तो आप हमसे पूछ सकते हैं, हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।